दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं हरियाणा के प्रमुख पुरातत्व स्मारक और संग्रहालयों के बारे में। तो अगर आप भी हरियाणा से रिलेटेड किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको मैप्स और फोटो के द्वारा समझाऊंगा कि हरियाणा के जो स्मारक और संग्रहालय हैं वो कौन-कौन से हैं, ताकि आप इन्हें अच्छी तरह से लंबे समय तक याद रख सकेंगे और अपने एग्जाम्स को क्लियर कर सकेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम चलते हैं अपनी वीडियो पे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पंचकुला के बारे में। तो पंचकुला के अंदर राजकीय संग्रहालय है जो कि सेक्टर पाँच के अंदर प्रस्तावित किया गया है, वो पूर्ण रूप से अभी से नहीं बना है। और इसके बाद है भीमा देवी मंदिर एवं संग्रहालय जो कि पिंजौर में है। भीमा देवी मंदिर को उत्तर भारत का खजुराहो का मंदिर भी कहा जाता है। तो आप मैप में भी देख सकते हैं, हमारे हरियाणा के मैप में पंचकुला यहाँ सबसे ऊपर आता है। और मैं आपको फोटो भी दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं राजकीय संग्रहालय की जो प्रस्तावित है सेक्टर पाँच के अंदर, वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। इसका काम फिलहाल चल रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे चारों तरफ कुछ ग्राउंड सा बना रखा है ये फव्वारा लगाने के लिए, और जो इसकी बिल्डिंग है वो यहाँ पर है। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं भीमा देवी मंदिर और संग्रहालय के बारे में। तो ये भीमा देवी मंदिर की कुछ तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल वैसी ही तस्वीरें हैं जैसे खजुराहो के मंदिर में है। और इसके बाद आप यहाँ नीचे देख सकते हैं ये भीमा देवी संग्रहालय है। तो यहाँ पर इनसे रिलेटेड जो पुरातात्विक चीज़ें हैं यहाँ संग्रहालय के अंदर रखी गई हैं। तो चलिए इसके बाद हम आगे देख लेते हैं। आगे है सोनीपत। सोनीपत के अंदर गुरु तेग बहादुर स्मारक है और यह है बड़ खालसा जो संग्रहालय है यह भी सोनीपत के अंदर है, जो सोनीपत के राई में है। तो आप देख सकते हैं हरियाणा में सोनीपत यहाँ पर स्थित है। तो चलिए इसके बाद अब हम देख लेते हैं रोहतक के बारे में। तो रोहतक में दीन बंधु सर छोटू राम स्मारक है जो कि गढ़ी सांपला के अंदर है। ये देखिए, इसका उद्घाटन फिलहाल कुछ दिन पहले ही हमारे माननीय देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो इसकी फ़ोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसका जो बोर्ड है वो यहाँ पर लगाया हुआ है, रहबे आजम दीनबंधु चौधरी छोटूराम स्मारक परिसर गढ़ी सांपला। और जो रोहतक है उसका तो आपको पता है, हमारे जो हरियाणा है उसके बिल्कुल बीच में पड़ता है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं भिवानी के बारे में। भिवानी में तोशाम की बरादरी एक पुरातत्व स्मारक के रूप में है। भिवानी जिले में तोशाम नामक पहाड़ी पर बरादरी स्थित है। इस बरादरी के निर्माण में चूने और छोटी ईंटों का प्रयोग किया गया है। इसमें बारह द्वारों का निर्माण इस प्रकार से किया गया है कि केंद्रीय कक्ष में बैठा हुआ व्यक्ति चारों तरफ आसानी से देख सकता है। तोशाम की बरादरी को पृथ्वीराज चौहान की कचहरी भी कहा जाता है। तो मैं इसकी फ़ोटो आपको बड़ी करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है।
आप देख सकते हैं इस बिल्डिंग की हालत बिल्कुल खस्ता हो रही है। कोई भी यहाँ पर आकर कुछ भी नाम वाम लिख जाता है तो जो हरियाणा गवर्नमेंट है वो इनका संरक्षण नहीं करती है, इस वजह से इनकी हालत ऐसी बनी हुई है। मैं आशा करता हूँ कि हरियाणा गवर्नमेंट इनका जल्द से जल्द संरक्षण ज़रूर करे ताकि जो पर्यटन है वो हमारे हरियाणा के अंदर भी आ सके। तो चलिए फ़िलहाल हम अपनी वीडियो पे चलते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं कुरुक्षेत्र के बारे में। कुरुक्षेत्र हमारे हरियाणा में यहाँ पर है। तो यहाँ पर है गुलजारी लाल नंदा संग्रहालय। यह संग्रहालय कुरुक्षेत्र में सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनाया गया। यह हरियाणा का पहला संग्रहालय है जहाँ पर गुलजारी लाल नंदा की समाधि बनाई गई है। इसलिए यह संग्रहालय पूर्व प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा को समर्पित किया गया है। इसके बाद कुरुक्षेत्र के अंदर थानेसर संग्रहालय भी है। यह संग्रहालय शेख चिल्ली के मकबरे में निर्मित किया गया है। इसके बाद यहाँ पर श्री कृष्ण संग्रहालय भी है। श्री कृष्ण संग्रहालय की स्थापना वर्ष सन उन्नीस सौ इक्यानवे में कुरुक्षेत्र में ही की गई थी। तो मैं आपको फोटो में भी दिखा देता हूँ। ये आप जो देख रहे हैं ये थानेसर संग्रहालय है। यहाँ पर सामने एक बगीचा सा बनाया हुआ है और इसका संरक्षण काफ़ी अच्छे से किया हुआ है। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं श्री कृष्ण संग्रहालय के बारे में। तो ये है श्री कृष्ण संग्रहालय। आप यहाँ पर इसकी फ़ोटो देख सकते हैं। श्री कृष्ण की यहाँ पर फोटो लगाई गई है और नाम भी लिखा हुआ है। तो ये है श्री कृष्ण संग्रहालय। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं हिसार के बारे में। हिसार के अंदर जहाज कोठी संग्रहालय है और दूसरा है राखी गढ़ी संग्रहालय जो प्रस्तावित है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं राखी गढ़ी के जो अवशेष हैं वो कुछ इस प्रकार के हैं और जहाज कोठी जो संग्रहालय है वो कुछ इस प्रकार का आप देख सकते हैं। संग्रहालय इस प्रकार से है, ये मटका रखा हुआ है और यहाँ पर कुछ चीज़ें रखी हुई हैं। तो चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं जींद के बारे में। जींद में है जयंती पुरातत्व संग्रहालय। इसकी स्थापना 28 जुलाई सन 2007 को हुई थी, जिसका उद्घाटन ए आर किदवई के द्वारा किया गया था। और जींद में है जींद का किला। इस किले का निर्माण सत्रह सौ पचानवे में गणपत सिंह ने करवाया था। राजा गणपत सिंह ने यह इलाका 1755 में अफगानों से जीत लिया था और सत्रह सौ छिहत्तर में अपने राज्य की राजधानी बनाया था। तो यह पुरातत्व स्मारक के रूप में यहाँ पर विद्यमान है। तो सबसे पहले मैं आपको जयंती पुरातत्व संग्रहालय की फ़ोटो दिखा देता हूँ। ये सामने से इस प्रकार से दिखाई देता है। इस पर इस प्रकार से जो कलर है वो किया हुआ है। आप देख सकते हैं गुलाबी टाइप का कलर है और ऊपर लिखा हुआ है जयंती पुरातत्व संग्रहालय। और इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ जींद के किले के बारे में। ये जींद की रियासत है और जो किले की यहाँ पे आप दीवार है वो देख सकते हैं, ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं सिरसा के बारे में। सिरसा के अंदर लीलाधर दुखी स्मारक सरस्वती संग्रहालय है। लीलाधर दुखी स्मारक सरस्वती संग्रहालय की स्थापना 26 अगस्त सन 2001 को सिरसा में ही की गई थी। तो सिरसा हमारे हरियाणा के इस तरफ है, यानी कि पश्चिम की तरफ आप देख सकते हैं।
तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं झज्जर के बारे में। झज्जर के अंदर गुरुकुल झज्जर पुरातात्विक संग्रहालय है। यह हरियाणा का सबसे बड़ा संग्रहालय है। वर्ष 1959 में आचार्य भगवान देव उर्फ स्वामी ओमानंद सरस्वती ने झज्जर में पुरातात्विक महत्व के संग्रहालय का श्री गणेश किया था। चार सौ सत्ताईस तामपत्रों पर खुदवाई करके लिखे गए स्वामी दयानंद रचित संपूर्ण सत्यार्थ प्रकाश इस संग्रहालय की एक अनूठी और दुर्लभ कृति है। गुरुकुल झज्जर की स्थापना 16 मई सन 1915 को महाशय विशंभर दास स्वामी परमानंद और स्वामी ब्रह्मानंद के द्वारा की गई थी। तो आप देख सकते हैं जो झज्जर है वो हमारे हरियाणा में यहाँ पर स्थित है। तो चलिए इसके बाद हम झज्जर से ही संबंधित कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। स्वामी ओमानंद सरस्वती जो संग्रहालय है यह भी झज्जर में ही है। प्राचीन सिक्कों व बर्तनों का जो संग्रहालय है यह भी झज्जर में ही है। द्वारका व जोखी सेठ की जो हवेली है यह झज्जर के डीघल में है। तो ये चीज़ें भी झज्जर में ही है। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं महेंद्रगढ़ के बारे में। महेंद्रगढ़ में इब्राहिम खान का मकबरा है। नारनौल शहर के दक्षिण में घनी आबादी के बीच स्थित इब्राहिम खान का मकबरा एक विशाल गुंबद के आकार का है। इस मकबरे का निर्माण शेरशाह सूरी ने 1538 से 46 ईस्वी में अपने दादा इब्राहिम सूरी की याद में करवाया था। इसके बाद है मिर्जा अली खान की बावड़ी। मिर्जा अली जान की बावड़ी नारनौल शहर के पश्चिम में आबादी के बाहर स्थित है। इस ऐतिहासिक बावड़ी का निर्माण मिर्जा अली खान के द्वारा करवाया गया था। तो इनकी फोटो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये है इब्राहिम खान का मकबरा, आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत है और इसका संरक्षण भी किया गया है। इसके बाद हम देख लेते हैं मिर्ज़ा अली खान की बावड़ी। ये आप देख सकते हैं ये मिर्ज़ा अली खान की बावड़ी है, इसका संरक्षण नहीं किया गया है। तो ये ऐसी ही टूटी फूटी हालत में आपको दिखेगी, ना ही इस पर कलर किया गया है, घास वास भी इस प्रकार से दोनों तरफ उगी हुई है। तो ये है मिर्ज़ा अली खान की बावड़ी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं महेंद्रगढ़ में ही शाह विलायत का मकबरा। शाह विलायत का मकबरा इब्राहिम खान के मकबरे की एक ओर स्थित है। यह मकबरा आकार में बड़ा है और इसे तुगलक से लेकर ब्रिटिश काल तक की परंपरागत वास्तुकला से सजाया गया है। फिरोज शाह तुगलक के काल में यह मकबरा और इसके निकट के स्थल भी बनाए गए थे। तो ये सभी चीज़ें जो स्थित हैं ये महेंद्रगढ़ के नारनौल के अंदर स्थित हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कैथल के बारे में। कैथल में है रजिया सुल्तान का मकबरा। कैथल नगर के निकट पश्चिमी दिशा में संगरूर रोड पर भारत की सम्राज्ञी रजिया सुल्तान का मकबरा है। इल्तुतमिश की पुत्री रजिया और उसके पति का कत्ल उसी के सरदारों के द्वारा 13 नवंबर 1240 ईस्वी को कैथल के निकट कर दिया गया था। अकबर ने इस मकबरे का दोबारा से निर्माण करवाया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है रजिया सुल्तान का मकबरा। इसकी हालत भी आप देख सकते हैं काफ़ी खस्ता रूप में है और ये बिल्कुल ही क्षतिग्रस्त हो रहा है। इसका भी किसी प्रकार से कोई संरक्षण नहीं किया गया है।
तो चलिए अब हम देख लेते हैं पलवल के बारे में। पलवल में होडल की सराय व बावड़ी है, मोहिया का किला व मीनार है, किशोरी महल है। यह महल राजा सूरजमल ने अपनी पत्नी की याद में होडल में बनवाया था। इसके अलावा बारह खंबा छतरी है। होडल में स्थित महल नुमा हवेली का निर्माण सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ चौसठ ईस्वी के बीच भरतपुर के राजा सूरजमल के ससुर चौधरी काशीराम सोरोत ने करवाया था। महारानी किशोरी राजा सूरजमल की धर्मपत्नी और चौधरी काशीराम की सुपुत्री थी। तो आप देख सकते हैं पलवल हमारे हरियाणा में यहाँ पर स्थित है। और इसके बाद हम देख लेते हैं पानीपत के बारे में। तो पानीपत जो संग्रहालय है इसकी स्थापना सन 2000 में की गई थी और इसके बाद आध्यात्मिक संग्रहालय की स्थापना भी यहाँ पर की गई थी, जिसकी स्थापना सन उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। इसके अलावा यहाँ पर सलारगंज गेट है जो एक पुरातत्व स्मारक के रूप में है। पानीपत नगर के मध्य स्थित यह त्रिपोलिया दरवाजा प्राचीन आबादी का प्रवेश द्वार है। प्राचीन वास्तुकला का उत्कृष्ट नमूना कहलाने वाला यह दरवाजा नवाब सलारगंज के नाम से प्रसिद्ध है। इसके बाद है काबुली बाग। काबुली बाग जो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद बाबर ने लगवाया था, यह देखने योग्य जगह है। यह बाबर ने पानीपत की प्रथम लड़ाई में इब्राहिम लोदी पर विजय की यादगार में बनवाया था। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले पानीपत संग्रहालय की फोटो। ये कुछ इस प्रकार से है, ऊपर नाम लिखा हुआ है पानीपत संग्रहालय और लाल कलर इस बिल्डिंग के ऊपर किया गया है। तो ये है पानीपत संग्रहालय। इसके बाद हम देख लेते हैं सलारगंज गेट। ये इस प्रकार से है, ये बाजार के बीचों बीच बना हुआ है और आप देख सकते हैं ये किस प्रकार से दिखाई देता है। इसके बाद हम देख लेते हैं काबुली बाग। ये देखिए, ये है काबुली बाग और यहाँ पर इसके सामने पार्क बनाया हुआ है लोगों को घूमने के लिए। तो इसकी फ़ोटो आप देख सकते हैं, ये है काबुली बाग। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं पानीपत में ही इब्राहिम लोदी के मकबरे के बारे में। यह ऐतिहासिक मकबरा पानीपत के तहसील कार्यालय के निकट स्थित है। सन 1526 में इब्राहिम लोदी ने बाबर के साथ युद्ध किया था, जिसमें उसकी पराजय हुई थी और वह मारा गया था। यह युद्ध स्थल पर ही इब्राहिम लोदी को दफना दिया गया था और यहाँ पर उसकी कब्रें बना दी गई थी। इसके बाद है कालाम्ब, जिसकी स्थापना सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। इस स्थान पर हरियाणा सरकार ने वार हीरोज मेमोरियल विकसित किया है। यहाँ संग्रहालय की स्थापना भी की गई है। तो मैं आपको यहाँ पर इब्राहिम लोदी की कब्र दिखा देता हूँ। ये कुछ इस प्रकार से है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी प्रकार से इसे बनाया गया है और इसका संरक्षण भी किया गया है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद यमुनानगर के बारे में। तो यमुनानगर के अंदर गुरु गोविंद सिंह मार्शल आर्ट संग्रहालय है और इसके बाद यहाँ बीरबल का रंग महल भी है जो कि बुढ़िया में है। ये आप देख सकते हैं, ये फोटो जो है ये बीरबल के रंग महल की फोटो है। तो देखिए दोस्तों, ये थे कुछ हरियाणा के प्रमुख पुरातात्विक स्थल और संग्रहालय। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आप इन्हें पीडीएफ के रूप में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट W W W dot haryanadistt पर जाकर भी कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल, क्वेश्चन या डाउट है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर सत्तर दो सत्तर अठारह तीन सौ अस्सी पे हमें मैसेज कर सकते हैं, या फिर आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। हम जल्द से जल्द उनका आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, जल्दी ही मिलेंगे ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।